Hello friend, welcome to online free study. Friends, इस वीडियो में देखने वाले हम मौर्य साम्राज्य से रिलेटेड इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज देखेंगे और उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट जो है उसके बारे में जानेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये वीडियो इंपॉर्टेंट क्योंकि क्योंकि अभी आपने देखा होगा सीजीएल और सीएचएसएल का एग्ज़ाम हुआ, जिसमें सीजीएल में Ancient history से पूछा गया, ठीक है, और सीएचएसएल में अशोक सम्राट से पूछा गया और मौर्य साम्राज्य से भी पूछा गया था। तो हम आज जो है Ancient history में जो है मौर्य साम्राज्य उसको कंप्लीट करेंगे और काफ़ी सारे एमसीक्यूज करेंगे और काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो ये वीडियो जो है इंपॉर्टेंट है और इस वीडियो की पीडीएफ जो है मैंने ऑलरेडी जो है टेलीग्राम ग्रुप पर डाल दी है, तो टेलीग्राम ग्रुप से आप जो है पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ से भी आप जो है प्रैक्टिस सेट लगा सकते हैं। बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी आपको, बहुत सारे से पीडीएफ मिल जाएंगे जो आपको हेल्प करेंगे। चलिए स्टार्ट करेंगे वीडियो को। तो पहले मैं थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ, ये मौर्य साम्राज्य है क्या, एक्चुअल में इससे रिलेटेड क्या है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ें पहले हम जान लेते हैं। देखिए, सबसे पहली बात यह है कि भगवान बौद्ध के जन्म के पूर्व लगभग छठी शताब्दी यानी कि ईसा पूर्व में भारतवर्ष में सोलह भारतवर्ष जो है सोलह महाजनपद जो है उन पर बढ़ गया था, जिनमें सर्वाधिक शक्तिशाली या फिर कहें सबसे शक्तिशाली जो साम्राज्य था वो था मगध, ठीक है। कौन था? आ, मगध महाजनपद उसे कहा जाता था, ठीक है। मगध पर शासन करने वाले जो राजा थे या प्रमुख राजवंश थे, उनको मैंने जो है आ, स्टार्ट से लिखा है, स्टार्टिंग से लिखा है, ठीक है। मतलब जो आ, स्टार्ट है यहाँ से, कि पहला था बृहद बृहदर्थ बृहदर्थ वंश, ठीक है, हयर्थ हयर्क वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश नंद वंश, मौर्य वंश और शुंग वंश। अब यहाँ पर हम मौर्य वंश को ही क्यों पढ़ रहे हैं, तो फ्रेंड देखिए इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मौर्य वंश। और मौर्य वंश में अशोक और चंद्रगुप्त मौर्य, ये दो इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स यहाँ पर। और आपको पता है कि अशोक सम्राट से रिलेटेड शिलालेख जो रहते हैं वो आपसे कई बार एग्जाम में पूछे आते हैं, तो यहाँ से भी आपको मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड ये इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी। मौर्य साम्राज्य के बारे में और भी जानते हैं तो मौर्य साम्राज्य का सबसे पहला क्वेश्चन होता है चंद्रगुप्त मौर्य जो है उसको क्या था, उसका संस्थापक था। कब इसकी जो है संस जो है इसकी स्थापना करी गई इस जो है वंश की, तो मौर्य साम्राज्य की वो करी गई तीन सौ बीस, तीन सौ बाईस से ले बाईस ईसा पूर्व में करी गई इसकी स्थापना। और कब तक दो आ, कब तक चला ये, दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व तक, ठीक है। इन्होंने अपने जो गुरु है यानी कि इनका गुरु का नाम था, देखिए इनके गुरु का नाम अलग अलग तीन अलग अलग नाम से जाने जाते हैं। तो पहले तो चाणक्य हैं, कौटिल्य हैं और विष्णुगुप्त हैं। इनकी मदद से नंद वंश का जो है कि अं, के अंतिम शासक जिनका नाम था धनानंद को हराकर मौर्य वंश यानी मौर्य साम्राज्य का जो है स्थापना करी। और चाणक्य चाणक्य बाद में जो है चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री बन गए, ठीक है। और उनके द्वारा लिखी गई प्रसिद्ध पुस्तक सभी को पता है, जिसका नाम है अर्थशास्त्र। क्या नाम है? अर्थशास्त्र, ठीक है, जिसका संबंध राजनीति से होता है। और चंद्रगुप्त मौर्य जैन, उन्होंने जो है अब इसके बाद कुछ समय के बाद जो है जैन धर्म जो है वह अपना लिया था, ठीक है। और अपने जीवन में अंतिम पड़ाव में चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन साधु भद्रबाहु से जैन धर्म की दीक्षा ग्रहण करी और श्रवण बेलगोला, क्या नाम है? श्रवण बेलगोला। मैं पूछूंगा, ये क्वेश्चन अभी आएगा, ठीक है। अभी हम सिर्फ बात कर रहे हैं इसके बारे में, ये सारी चीज़ों के बारे में इसमें बात कर रहे हैं, ठीक है। श्रवण वेल वेलगोला जो है यानी कि वो मैसूर में पड़ता है, ठीक है, कर्नाटक में स्थित है। चंद्रगिरी पहाड़ियों पर जो है लगभग दो दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में उप, उपवास के द्वारा दौरान जो है शरीर त्याग दिया, मतलब इनका जो है मृत्यु हो गई, ठीक है। तो ये पूरी कहानी थी चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में, ओके। और चंद्रगुप्त मौर्य का उत्तराधिकारी अगर बात करें भाई, तो चंद्रगुप्त के मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य के उत्तराधिकारी थे, उनका पुत्र थे बिंदुसार। क्या थे? बिंदुसार थे, ठीक है। जो उनकी जो कि जो उनका जन्म हुआ दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में और मगध की राजगद्दी में बैठे, ठीक है। बिंदुसार अम, अमित्र घात, क्या अमित्र घात यानी कि शत्रु विनाशक के नाम से जाने जाते थे। इनका अगर आपसे पूछ लिया जाए कि शत्रु शत्रु विनाशक के नाम से कौन जाना जाता है, अमित अमित्र घात के नाम से कौन जाना जाता है? बिंदुसार, जो किसके पुत्र थे? चंद्रगुप्त के, ठीक है, ओके। और अश और उनके बाद अगर आप बात करें सम्राट अशोक जो हैं वो किसके पुत्र हैं? वो हैं बिंदुसार के पुत्र थे तथा उत्तराधिकारी थे, जो दो सौ उनहत्तर ईस्वी में मगध की राजगद्दी बैठे। और मौर्य वंश का अंतिम शासक की बात करें तो ये बृहद्रथ था। कौन था? बृहद्रथ था, ठीक है। इसकी मृत्यु, इसकी जो हत्या हुई असल में इसके से, इसके सेनापति जिसका नाम था पुष्यमित्र शुंग। क्या नाम था? पुष्यमित्र शुंग नाम था। और उसने एक सौ पिचासी ईसा पूर्व में इसे मार दिया और मगध मगध पर जो है एक नया वंश स्थापित हुआ जिसका नाम था शुंग वंश, ठीक है, ओके। और इस प्रकार मगध वंश का पर जो है मौर्य वंश यानी कि तीन सौ तीन सौ बाईस से लेकर एक सौ पिचासी ईसा पूर्व का जो है काल यानी कि एक सौ सैंतीस काल इस सैंतीस वर्ष तक इन्होंने जो है अपना जो है राज किया मौर्य वंश ने। उसके बाद ये समाप्त हो गया, ठीक है। इसके बाद अब हम करने वाले हैं जैसे कि ये जो है एक ऑर्डर है कि भाई कौन कौन से जो है आए हैं राजा, ठीक है, कौन कौन से साम्राज्य आया है। तो यहाँ पर देख लीजिए, पहले चंद्र मतलब चंद्रगुप्त मौर्य आए, उन्होंने जो है इसकी इस मौर्य वंश की स्थापना करी जो कि 322 से लेकर दो सौ अंठानवे तक रहे, 25 वर्ष तक इन्होंने शासन किया। सबसे इम्पोर्टेंट बंदे थे। फिर बिंदुसार आए, फिर अशोक आया, ठीक है, फिर कुणाल आए। कुणाल कौन है पूछा जाता है आपसे, अशोक के कौन है पुत्र हैं। फिर इनके दस पुत्र दस दशरथ, ठीक है, संप्रीति, सा सालिशुक, देव देववर्मन, ठीक है, शतधन्वा या बृहद्रथ, ठीक है। बृहद्रथ कौन अंतिम शासक था, कैसे मौर्य वंश का अंतिम शासक था। और सबसे ज़्यादा जो है शासन किया है वो किया अशोक ने, जो सम्राट अशोक कहा जाता है, उनने किया है सबसे ज़्यादा शासन, ठीक है, मौर्य साम्राज्य। तो इंपॉर्टेंट आपके तीन होते हैं, चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है, बिंदुसार और अशोक, ठीक है। और बृहद्रथ जो है लास्ट में है, तो उनको बस इतना याद रखना है कि ये बृहद्रथ जो थे अंतिम शासक थे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करेंगे वीडियो को। और अब स्टार्ट में मैंने करा, देखिए अभी तो मैंने सिर्फ आपको बताया है क्या क्या कौन कौन था, ठीक है। अब आपको हम एमसीक्यूज से पढ़ेंगे, ठीक है। एमसीक्यूज में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन लगाने हैं। पहला क्वेश्चन है आपके लिए, मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? कुछ देर पहले ही, अभी ज़्यादा नहीं हुई टाइम, आपको आंसर कमेंट करना है। क्वेश्चन बहुत सिंपल है, तो बृहद्रथ था अंतिम शासक। मौर्य वंश का अंतिम शासक बृहद्रथ था। इसकी हत्या जो है इसके सेनापति जिसका नाम था पुष्यमित्र शुंग, जिन्होंने पुष्य शुंग वंश की स्थापना करी, उन्होंने जो है एक सौ पचासी ईस्वी पूर्व में जो है इनको इनका जो है हत्या कर दी और मगध वंश पर अपना राज्य जो है राज्य वंश यानी कि शुंग वंश की स्थापना करी। आगे देखेंगे, सांची के स्तूप किस कला व मूर्ति कला का निरूपण करते हैं? जैन धर्म का, बौद्ध धर्म का, ईसाई धर्म का या मुस्लिम धर्म का? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एग्जाम में कई बार आया है, कमेंट करना है और आंसर देना है, ठीक है। आपको मैक्सिमम पाँच फाइव टू टेन सेकेंड लेने हैं, जितना मैं बात कर रहा हूँ उतने में आपको आंसर कमेंट कर देने हैं। तो यहाँ पर आएगा आंसर, सांची स्तूप जो है बौद्ध धर्म से प्रेरित हैं, ठीक है। तो देखिए सांची के स्तूप जो है मध्य प्रदेश में है, जो और बता दूं एक और इम्पोर्टेंट बात कि यूनेस्को संरक्षित संरक्षित हैं, ठीक है, ओके। यह बुद्ध कला व मूर्ति कला का निरूपण करता है और इसका इसका निर्माण जो है अशोक सम्राट ने कराया था। किसने? अशोक ने कराया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़ेंगे, बिंदुसार के शासन के दौरान अशांति कहाँ थी? मतलब लड़ाई वगैरह कहाँ हो रही थी, अशांति कहाँ हुई थी? तो उज्जैन में हुई थी, स्वर्णगिरी में हुई थी, तक्षशिला में अशांति थी या वैशाली में अशांति थी? क्वेश्चन आराम से पढ़िएगा और आंसर दे दीजिएगा। क्या रहेगा क्वेश्चन का आंसर? इसका आंसर रहेगा चंद्र, ऑप्शन सी तक्षशिला। चंद्रगुप्त मौर्य के उत्तर, चंद्रगुप्त मौर्य के उत्तराधिकारी एवं उनके पुत्र जिनका नाम है बिंदुसार, ठीक है, बिंदुसार के शासन काल में तक्षशिला में विद्रोह हुआ, ठीक है, और बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को तक्षशिला भेजा। कहाँ भेजा? तक्षशिला भेजा, ठीक है, अशोक को भेजा। ओके, अगला क्वेश्चन, ऐसा भी क्वेश्चन होता है, तक्षशिला किसको भेजा गया? तो तक्षशिला भेजा गया था अशोक सम्राट को। अगला क्वेश्चन, कलिंग युद्ध किस वर्ष में हुआ था? कलिंग युद्ध कब हुआ था? बहुत ही फेमस क्वेश्चन एग्जाम में आता रहता है। दो सौ इकसठ, two six nine, three Sorry two three sorry two three two ईसा पूर्व या फिर दो सौ चालीस ईसा पूर्व। यहाँ पर आगा क्वेश्चन का आंसर ये हुआ दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। तो देखिए अशोक ने अपने राजाभिषेक जो हुआ दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में और आठवें वर्ष के आठवें वर्ष यानी कि दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग पर आक्रमण किया। और इसका जो स्पष्ट साक्ष्य जो है अशोक के शिलालेख हैं और उनके उनके तेरहवें शिलालेख में इनका जो है प्रमाण प्राप्त मिलता है। ठीक है, कब? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। अगला क्वेश्चन, अशोक का समकालीन तुर्मय कहाँ का था? तुर्मय जो है कहाँ का था? आपको बता रहे हैं, मिस्र का था, सीरिया का था, मोसोडोमिया का मोसोडोनिया का था या कोरिंग था? तो आंसर देना है, कमेंट करना है क्या रहेगा इस क्वेश्चन का आंसर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये आएगा क्वेश्चन, ये मिस्र का रहने वाला था। ठीक है, अगला क्वेश्चन, मौर्य वंश के तत्काल बाद, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी थोड़ी देर पहले बात करी, किस वंश के आकार मगध राज्य पर शासन किया? आकर जो है मगध, मतलब इसका कहना है कि मौर्य राजवंश जो है खत्म हुआ, ठीक है, बृहद्रथ के बाद में आपको बताना है जो जो शुंग वंश है वो शुंग वंश जो है आया था, ठीक है, आया था, शुंग वंश आया था, ठीक है। तो देखिए अंतिम सम्राट कौन था? बृहद्रथ था, ठीक है। इसकी हत्या करी किसने? इसके सेनापति, सेनापति कौन था? पुष्यमित्र शुंग था, और उनने इसकी हत्या कर दी एक सौ पिचासी ईसा पूर्व में, ठीक है, और शुंग वंश की स्थापना करी। ओके, अगला क्वेश्चन, कलिंग विजय के उपरांत अशोक महान ने निम्नलिखित किस धर्म को अपना अपना लिया था? सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। सांची स्तूप बनाए हैं, सांची स्तूप किस धर्म के ऊपर लगे बने हुए हैं? तो ये बौद्ध धर्म है, ऑप्शन आएगा सी। अगला क्वेश्चन, अशोक के अभिलेख, यस अभिलेख कहें या इसमें अभिलेख को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? देखिए यहाँ पर आपको दो क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट रहेंगे, एक तो पढ़ा किसने और एक तो खोजा किसने, ठीक है। अशोक के शिलालेखों को खोजा किसने और अशोक के शिलालेख को या अभिलेखों को किसने पढ़ा, ठीक है। देखिए पढ़ा गया बाद में लेकिन खोजा गया पहले, मतलब खोजा तो पहले ही जाएगा ना, लेकिन बहुत पहले खोज लिया गया था, लेकिन पढ़ने में टाइम बहुत लगा, ठीक है। तो यहाँ पर आएंगे, ऑप्शन आएगा बी, ये जो है अशोक सम्राट के जो है जो शिलालेख है वो एक, एक, एक हज़ार आठ सौ सैंतीस ईस्वी में जो है पढ़े गए जेम्स प्रिंसेप के द्वारा, और एक सत्रह सौ पचास में इन्हें खोज लिया गया था। कब खोज लिया गया था? सत्रह सौ पचास में खोज लिया गया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ओके, अगला क्वेश्चन, अशोक ने किस बौद्ध साधु से प्रभावित होकर बौद्ध धर्म को अपनाया था? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ब्रह्मगुप्त के उपदेशों के कारण विष्णुगुप्त थे, उनके मतलब उनके जो है उनके गुरु कौन थे, अगर आपसे सही पूछ सकते हैं उनके गुरु कौन थे, तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है। ब्रदर तो ये लास्ट शासक है, तो ऑप्शन हम आठ हटा सकते हैं, उपगुप्त यहाँ से होगा नहीं, ठीक है। तो आंसर दीजिएगा क्या रहेगा, आंसर होगा उपगुप्त क्या होगा? उपगुप्त यहाँ पर होगा, ठीक है। क्या होगा? उपगुप्त यहाँ पर रहेगा ऑप्शन सी, ठीक है। तो भैया विष्णुगुप्त नहीं है, ब्रह्मगुप्त नहीं है और बृहद्रथ तो बिल्कुल भी नहीं है। अगला क्वेश्चन, कलिंग युद्ध की विजय तथा क्षत्रियों का वर्णन अशोक के किस शिलालेख में मिलता है? अशोक के शिलालेख हैं, चौदह शिलालेख हैं, आपको बता दूं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उनके बारे में हम बात करेंगे। अगली वीडियो जो रहेगी वो अशोक के शिलालेख या अशोक से संबंधित रहेगी, वो ज़्यादा बड़ी नहीं बनाऊंगा, लेकिन उसमें बस जितनी भी बातें होंगी वो इंपॉर्टेंट रहेंगी। अभी मैं इतना भी बता रहा हूँ वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और एग्जाम में रिपीटेड होते हैं, ठीक है। कलिंग युद्ध के की विजय तथा चक तक जो क्षत्रियों का वर्णन अशोक के किस शिलालेख में प्राप्त होता है? पहला, दूसरा, बारहवां या तेरहवां? तो ये शिलालेख होता है तेरहवां, ठीक है। कलिंग युद्ध की विजय एवं अशोक के हृदय परिवर्तन की बात तथा क्षत्रियों का वर्णन अशोक के तेरहवें शिलालेख में मिलता है। हृदय परिवर्तन से मतलब क्या है? इन्होंने जो है युद्ध त्याग दिया था, युद्ध करना इन्होंने बंद कर दिया था, ठीक है। काफ़ी सारी चीज़ें हैं, मैं बताऊंगा जब भी मैं इनके बारे में वीडियो बनाऊंगा अशोक के बारे में। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध यूनानी राजदूत मेगास्थनीज भारत में किसके दरबार में आए थे? चंद्रगुप्त मौर्य के, बिंदुसार के, अशोक के या हर्षवर्धन? हर्षवर्धन पे यहाँ पर आप नाम नहीं ले पाएंगे, वे हर्षवर्धन यहाँ से जो है कनेक्टेड नहीं है। तो ये क्वेश्चन आएगा हमारा, ऑप्शन आएगा वन ए, प्रसिद्ध यूनानी जो है वो आए थे चंद्रगुप्त मौर्य के समय, ठीक है, जो कि सेल्यूकस निकेटर के राजदूत थे। कहते सेल्यूकट सेल्यूकस निकेटर के राजदूत थे और चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आए थे। अगला क्वेश्चन, सारनाथ में किस सम्राट का स्तंभ है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन एग्जाम में आता है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन बनेंगे और बताइएगा क्या रहेगा इस क्वेश्चन के बारे में। अशोक, अकबर, शाहजहां या शेर शाह सूरी? चलिए आंसर दीजिएगा और कमेंट करिए। बताइए मौर्य साम्राज्य के बारे में पढ़ रहे हैं, आंसर दीजिएगा, कमेंट करिएगा क्या रहेगा क्वेश्चन का आंसर रहेगा ऑप्शन ए, सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म अपनाने के बाद धर्म में एक ऑप्शन रहेगा अशोक, ठीक है, प्रचार के लिए अब उनके कार्य करे, ठीक है, भगवान बुद्ध से संबंधित स्थानों पर सम्राट द्वारा स्तंभ लेख एवं शिलालेख जो है बनवाए। भारत का राज्य चिन्ह जो कि सारनाथ स्थित अशोक के सिंह स्तंभ से ही लिया गया। ये क्वेश्चन जो है सी एच एस एल में और सी जी एल दोनों में आ चुका है, ठीक है। आपसे पूछा जा चुका है कि हमारा जो राजकीय चिन्ह है वो कहाँ से लिया गया है, तो अशोक के शिलालेखों से ही लिया गया है, सारनाथ से, सारनाथ में जो शिलालेख मिला, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, इसका निर्माण जो अशोक ने कराया था, ठीक है।
अगला क्वेश्चन करेंगे, मौर्य वंश के शासन शासन के दौरान स्थानिक कौन था? स्थानिक कौन था? स्थानीय मतलब वहाँ पर जिला प्रशासन स्थान था, स्थानिक था, नगर प्रशासन, ग्राम प्रशासन या पंच या प्रांतीय प्रशासन। चलिए आंसर दीजिएगा, कमेंट करिएगा क्या रहेगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो आंसर रहेगा ऑप्शन ए, मौर्य वंश में ये जो है जिला प्रशासन जो है ये एक तरीके से स्थानीय था। अगला क्वेश्चन, इंडिका नाम की पुस्तक के लेखक का नाम बताना है। फहान, ह्वेन सांग, इत सिंह या मेगस्थनीज। इंडिका नाम की पुस्तक किसने लिखी? बहुत ही इंपॉर्टेंट फेमस बुक। तो यहाँ पर आएगा ऑप्शन डी, इंडिका नाम की पुस्तक जो है लिखी है मेगस्थनीज ने। किसने लिखी है? मेगस्थनीज। अगला क्वेश्चन मौर्य साम्राज्य के ऊपर लिखी है, किस स्थान के निकट प्रसिद्ध कलिंग युद्ध लड़ा गया? कलिंग युद्ध किस स्थान पर लड़ा गया? उदयगिरी में, बालासोर में, धौली में या बाराबंकी में? बाराबंकी बहुत सुना होगा आपने, धौली भी सुना होगा, धौली गंगा भी सुना होगा, लेकिन आपको आंसर देना है, कमेंट करना है। उदयगिरी भी सुना होगा, ठीक है। उदयगिरी जो है एक पर्वत है, ओके, और ये जगह है कहाँ पर? हिमालय की, ठीक है, हिमालय से रिलेटेड है उदयगिरी। चलिए आंसर दीजिएगा, कमेंट करिए। बालासोर भी इंपॉर्टेंट उसी से रिलेटेड है। तो यहाँ पर आंसर रहेगा ऑप्शन सी रहेगा धौली। तो ये कलिंग युद्ध प्राचीन काल में उड़ीसा जो है जगह है, उस उड़ीसा राज्य के धौली नामक स्थान के निकट जो है लड़ा गया था। आगे अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अभिलेखों में किस में अशोक का जो है नाम आता है, जो है अशोक ने अपना नाम लिखवाया है, नामोल्लेख किया है, ठीक है, नाम का उल्लेख किया है। गुर्जरा में, यानी अभिलेखों के जो अभिलेखों के नाम है ऐसे, ठीक है, गुर्जरा में, ब्रह्मगिरी में, सरनाथ में जो अभिलेख, शिलालेख या अभिलेख मिले, या अहरोरा में। तो आंसर दीजिएगा, कमेंट करिए। आंसर आएगा ऑप्शन ए, ठीक है, मास्की एवं गुर, गुर्रा अभिलेख में अशोक का नाम जो है वो मिलता है, ठीक है। सम्राट अशोक किसका पुत्र था? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन। बिंदुसार, बिंबिसार, चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य के था का या बिंदुसार का था या बिंबिसार का था? क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आएगा आंसर बिंदुसार। देखिए चंद्रगुप्त मौर्य आए, फिर बिंदुसार आए, फिर आया इसके बाद कौन आया, फिर उसके बाद आया अशोक सम्राट, फिर अशोक सम्राट का कुणाल आया, कुणाल के बाद में जो है यहाँ पर इससे नीचे का जो है इंपॉर्टेंट नहीं है, उसके बाद जो है इस पर आप बृहद्रथ था, ठीक है। अगला क्वेश्चन, किसके शासनकाल में डायमेकस डायमेकस भारत आया था? तो मौर्य है, बिंदुसार है, अशोक है या कनिष्क है? तो यहाँ पर आंसर होगा बी, बिंदुसार। देखिए, डायमेकस नामक राजदूत बिंदुसार के दरबार में आया था। इसे सीरियन नरेश एंटियोकस ने भेजा था। तो ये याद कर लीजिएगा, कभी-कभी पूछ लिया जाता है। आजकल डी पी कोई डी पर क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, आ, सांची स्तूप किसने बनवाया? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, गौतम बुद्ध ने, खरगेन ने, अशोक ने या चंद्रगुप्त मौर्य ने बनवाया? क्या रहेगा इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। इसका आंसर रहेगा, ये रहेगा अशोक ने, सांची स्तूप बनवाया अशोक ने। ठीक है, अगला क्वेश्चन, मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या है? प्रचलित मुद्रा का नाम क्या था उस समय? क्या मुद्रा चलती थी? दीनार, तोल, पण या इसमें से कोई भी नहीं। तो इसमें चलती थी पण। ठीक है, मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम था पण। ठीक है, मौर्य मौर्य काल में सिक्के सिक्के जो कि सोने के थे, चांदी तथा तांबे से बने होते थे। इन सिक्कों को निष्क और स्वर्ण कहा जाता था। ठीक है, अगला क्वेश्चन, प्रसिद्ध चांदी स्तंभ किसके समय में बनाए गए थे? चांदी स्तंभ, चांदी के जो स्तंभ हैं, सा, जो सांची स्तंभ, सॉरी, प्रसिद्ध सांची स्तंभ जो हैं वो किसके समय बनाए गए? कनिष्क के, हर्षवर्धन के, अशोक के या बिंदुसार के? तो बहुत सिंपल है, सांची स्तूप और सांची यहाँ पर आएगा क्या? अशोक। ठीक है, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? अभी कुछ देर पहले बताया है। ठीक है, क्वेश्चन का आंसर आपको पता होगा, आंसर डी से कमेंट कर दीजिएगा और यहाँ पर आंसर आएगा ऑप्शन ए कुणाल। ठीक है, ओके, यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखेंगे। ये देखिए, पुराणों और बौद्ध ग्रंथ दिव्यांगवादन के अनुसार अशोक का उत्तराधिकारी कुणाल था। बिंदुसार अशोक के पिता थे तथा राहुल गौतम बुद्ध का पुत्र था। ठीक है, राहुल की बात करें तो राहुल जो गौतम बुद्ध के पुत्र थे, राहुल जो अगर आपके ध्यान में आ रहा है तो ठीक है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम देव नाम देवा नाम प्रियदर्शी था? ओके, एक उपाधि ही उपाधि मानो, ठीक है, इसको एक उपाधि नाम की माने। ओके, ये खुद से होती है। ओके, महावीर या चंद्रगुप्त या अशोक या गौतम बुद्ध ने है। तो आंसर आएगा ऑप्शन सी अशोक। तो मौर्य SAMRAT ASHOK का नाम था देवा नाम प्रियदर्शी, देवताओं का प्रिय, देखिए इसका मतलब होता है। ओके, SAMRAT ASHOK ने अशोक के अभिलेख में उसे देव नाम प्रियदर्शी तथा राजा आदि की उपाधि से संबोधित किया गया। ओके, मास्की एवं गुर्जरा अभिलेख में अशोक का नाम जो है अशोक मिलता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, चाणक्य को और अन्य किस नाम से जाना जाता था? चाणक्य कौन है? मंत्री है किसका? चंद्रगुप्त मौर्य का। ओके, और राजनीतिक के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जो है इन्होंने पुस्तक लिखी है जो है अर्थशास्त्र नाम की। तो क्या रहेगा इनका क्वेश्चन का? चंद्रगुप्त चाणक्य को क्या क्या कहते थे? देखिए चाणक्य को कहते थे, एक तो विष्णुगुप्त कहा जाता था, कौटिल्य कहा जाता था, दो नाम इनके और थे ये इतिहास में हमें मिलते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन, मौर्य काल में सीता से क्या तात्पर्य था? उसर भूमि, एक देवी, राजकीय भूमि से प्राप्त आय या एक धार्मिक संप्रदाय। सीता से आप क्या समझते हो जब मौर्य काल था? तो यहाँ पर डेफिनेटली ऑप्शन होगा सी। ठीक है, अगला क्वेश्चन, चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था? बहुत सिंपल, अभी क्वेश्चन देर पहले बताया। <coughs> चलिए आंसर दीजिएगा, कमेंट करिएगा, ऑप्शन आएगा यहाँ पर बी, चाणक्य चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री था। ओके, तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा डेफिनेटली बी। अगला क्वेश्चन, किस राजा की कहानी मुद्रा राक्षस नाटक का विषय है? बहुत ही फेमस जो है नाटक है मुद्रा राक्षस। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त मौर्य या चंद्र जय, सॉरी जयचंद्र या चंद्रपीड। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। कहानी किसकी है? राजा की कहानी। तो ये आएगा ऑप्शन बी चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त, देखिए मुद्रा राक्षस की रचना विशाखा दत्त ने की थी और इस ग्रंथ में मौर्य इतिहास का मुख्यतः चंद्रगुप्त मौर्य के जीवन पर प्रकाश डाला गया है। इसमें चंद्रगुप्त मौर्य को वृषल तथा कुलहीन कहा गया है। क्या कहा गया है? कुलहीन कहा गया है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन, चंद्रगुप्त मौर्य का प्रसिद्ध गुरु जिनका नाम है चाणक्य, चाणक्य निम्नलिखित में से किस विधा केंद्र से संबंधित था? तक्षशिला से, विक्रमशील से, नालंदा से या वैशाली से? तो ये आएगा कौन सा केंद्र? तक्षशिला से संबंधित था। तक्षशिला का फेमस या फिर कहें माँ जाना माना एक आ, कह सकते हैं इनको ज्ञानी था। अगला अगला क्वेश्चन, अशोक के शिलालेख किस लिपि में खोदे गए? ओके, मतलब खोदे गए नहीं, इसमें मतलब मिले, इसमें कौन सी लिपि मैक्सिमम थी? ठीक है, पाली, ब्राह्मी, देवनागरी या मगधी। आंसर दीजिएगा, कमेंट करिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देवनागरी लिपि भी बहुत इंपॉर्टेंट हमारे लिए, क्योंकि नोटों पर देवनागरी लिपि लिखी जाती है। आंसर दीजिएगा, कमेंट करिएगा। तो आंसर है ऑप्शन बी ब्राह्मी। देखिए वैसे कहें तो अशोक के अभी शिलालेख जो हैं जो ब्राह्मी लिपि में खोदे गए थे, ठीक है। और वैसे तो अशोक के शिलालेख हैं, ब्राह्मी लिपि के अलावा जो है खरोष्टी, ग्रीक, अरमाइक लिपि और अरमाइक लिपि का भी प्रयोग किया गया है, ठीक है। और ग्रीक एवं अरमाइक लिपि का जो अभिलेख जो है मिले हैं वो अफगानिस्तान से, खरोष्टी लिपि के जो मिले हैं अभिलेख वो उत्तर पश्चिम पाकिस्तान में से मिले हैं और शेष जो मिले हैं वो मिले हैं ब्राह्मी लिपि में। तो भारत में जो खोदे खोजे गए वो ब्राह्मी लिपि के खोजे गए, इसलिए हम ब्राह्मी लिपि यहाँ पर आंसर लगाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अर्थशास्त्र की रचना किसने की? मैंने अभी तीन चार बार तो इसको आ, कर दिया होगा रिपीट, और मैंने इनका एक सिनोनिम कहें, चाणक्य का सिनोनिम क्या क्या है वो भी बता चुका हूँ मैं, सिनोनिम ही कहेंगे उनको, ठीक है। आंसर दीजिएगा, कमेंट करिएगा। तो आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रसिद्ध ग्रंथ जिसका नाम है चाणक्य, जिसका नाम अर्थशास्त्र और रचना की है कौटिल्य, यानी कि चाणक्य ने। अर्थशास्त्र का संबंध जो है राजनीति से है और इस ग्रंथ में मौर्यकालीन शासन प्रशासन की जानकारी जो है मिलती है। अगला क्वेश्चन, मौर्य काल के दौरान शिक्षा का प्रसिद्ध सबसे प्रसिद्ध केंद्र कौन सा था? वल्लभी था, नालंदा था, उज्जैनी था या तक्षशिला था? यहाँ से तक्षशिला कहाँ किससे संबंधित है? कौटिल्य से संबंधित है, यानी कि चाणक्य से संबंधित है, तो चाणक्य का ऑप्शन आएगा यहाँ पर डी, ठीक है। अगला क्वेश्चन करेंगे, इसके बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं यहाँ पर लिखी हैं, तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बाकी आपको पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए किसको श्रीलंका भेजा था? श्रीलंका किसको भेजा था बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए? किसने? अशोक ने। क्वेश्चन आ चुके हैं दो बार तीन बार जैसे क्वेश्चन आ चुके हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा ए, ऑप्शन ए और बी दोनों, ठीक है, यानी कि महेंद्र और संघमित्रा दोनों को यह भेजा था, ठीक है, ओके। अशोक बुद्ध अशोक बुद्ध धर्म का जो अशोक ने उसको समर्थन किया, ठीक है, मतलब बुद्ध धर्म जो है अपना लिया। बुद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए भिक्षुओं को नियुक्ति नियुक्ति की, ठीक है, और इसी क्रम में उसने अपने पुत्र यानी इनका नाम था, पुत्र का नाम महेंद्र और पुत्री जो है संघमित्रा को श्रीलंका भेजा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? धार्मिक जीवन पर, आर्थिक जीवन पर, सामाजिक जीवन पर या राजनीतिक नीतियों पर? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, आपको बताऊंगा राजनीतिक नीतियों पर ही है। अगला क्वेश्चन, चाणक्य सॉरी चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहाँ पर गुजारे? मैंने क्वेश्चन ये स्टार्ट में ही बता दिया था आपको, ठीक है, यह और स्टाइल में आपको बताया था कि उड़ीसा में है, उड़ीसा में पड़ता है, तो ये आपको आंसर कमेंट करना है कहाँ पर है। पाटलिपुत्र, श्रवण बेलगोला, काशी या उज्जैन? उज्जैन तो बिल्कुल नहीं पड़ता, उज्जैन तो वही पड़ता है एमपी में, काशी कहाँ पड़ता है? यूपी में पड़ता है, तो आंसर आएगा ऑप्शन ये बी, श्रवण बेलगोला। तो देखिए चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने जीवन के अंतिम दिन जो है जैन साधु वृद्ध बाहु से दीक्षा ग्रहण करके उनके साथ श्रवणबेलगोला यानी कि मैसूर कर्नाटक, सॉरी मैसूर कर्नाटक या उड़ीसा नहीं है, सॉरी मैं चले गए, यहीं पर जो है उन्होंने उपवास के द्वारा अपने शरीर जो है वो त्याग दिया। ओके, इसे जैन धर्म में संलेखान कहा गया है, संलेखाना कहा गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने करी? मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने करी? सिंपल क्वेश्चन है, किसने करी? चंद्रगुप्त मौर्य ने। ठीक है, सिंपल था। अब मैं आपको थोड़े से अलग एक्स्ट्रा क्वेश्चन बताने वाला हूँ। ठीक है, तो ये इनके आंसर ऑलरेडी पहले से यहाँ पर लिखे हुए हैं, तो वो कोई दिक्कत नहीं है। मौर्य वंश के बाद कौन सा वंश आया आपको पता है, अंतिम शासक था बृहद्रथ था, जिसकी हत्या करी पुष्यमित्र शुंग ने। ठीक है, उसके बाद ये वंश आया। ठीक है, ओके ओके, इसके अगला है प्राचीनतम राजवंश कौन सा था? अगर क्वेश्चन पूछे सबसे प्राचीन राजवंश कौन सा है, ठीक है, तो ये प्राचीन राजवंश होगा हमारा मौर्य वंश। ठीक है, सबसे प्राचीनतम राजवंश मौर्य वंश कहा जाएगा। अगर मौर्य साम्राज्य की स्थापना जो है किसने की, तो चंद्रगुप्त मौर्य ने। ठीक है, मौर्य वंश का जो है स्थाप जो है तीन सौ बाईस ईस्वी ईसा पूर्व आएगा। ठीक है, कौटिल्य चाणक्य विष्णुगुप्त जो है प्रधानमंत्री किसके थे, तो ये चंद्रगुप्त मौर्य के थे, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, मैं आपको बस शॉर्ट शॉर्ट में बता रहा हूँ, बाकी आपको बताइए। सम्राट ASHOK का उत्तराधिकारी कौन था? दश दशरथ था। ठीक है, कौन था? दशरथ मौर्य थे। ठीक है, उत्तराधिकारी की बात करें, ओके। और शुंग वंश का अंतिम शासन कौन था? शुंग वंश का अंतिम शासक कौन था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आएगा आपको। देवभूमि जो है यह शुंग वंश का अंतिम शासक था और देव देवभूति सॉरी देवभूति है ने के अधिकार अधिकारी जो है वसुदेव ने जो है देवभूमि की हत्या कर कर्ण वंश की स्थापना की। कौन सा वंश आया भैया शुंग वंश के बाद? कर्ण कण्व वंश। ठीक है, ओके, इस प्रकार का वंश जो है आया। ओके, भारत का सब भारत का प्रथम शासन शासक कौन था? भारत का प्रथम शासक कौन था? तो देखिए ऐसे आए, भारत का प्रथम शासक कौन था? बाहर से जो आया है, बाहर से जो आया है तो वो आएगा कुतुबुद्दीन एवं भारत का पहला मुस्लिम शासक था। हिंदू अगर शासक पूछ लिया जाए तो हिंदू शासक चंद्रगुप्त मौर्य था, जिन्होंने मौर्य वंश की स्थापना की और लगभग पूरे भारत पर शासन जो है किया और हिंदू राजा कहलाया। ठीक है, मुस्लिम में था कुतुबुद्दीन ऐबक। ठीक है, अगला क्वेश्चन आएगा, शुंग वंश का संस्थापक कौन था? शुंग वंश का संस्थापक शुंग वंश शुंग वंश जो है शुंग शुंग सॉरी ये था पुष्यमित्र शुंग था। ठीक है, उसने जो स्थापना करी अठारह वन एट सेवन ईसा पूर्व में, और मौर्य साम्राज्य के अंतिम राज राजा जो है इसका नाम बृहद्रथ जो था उसका वो मार कर जो है क्योंकि ये इनके क्या थे, सेनापति थे। ठीक है, उनको मारा और शुंग वंश की स्थापना करी। और पुष्य पुष्यमित्र शुंग ब्राह्मण थे और उन्होंने अपने पुरोहित पतंजलि की सहायता से सहायता से दो जो है दो बार मेघ जो है मेघ मेघ अश्वमेघ सॉरी क्या था अश्वमेघ जो है वो यज्ञ किया। तो यशमेघ दो बार यज्ञ किसने किया भाई? पुष्यमित्र शुंग ने किया, ठीक है, ओके, इंपॉर्टेंट है। अगला आगे यह एक क्वेश्चन और देखेंगे, शुंग वंश की राजधानी क्या है आपसे पूछ लिया जाए तो इंपॉर्टेंट है। शुंग वंश की राजधानी जो है ब्राह्मण राजवंश था, जो कि इसकी <coughs> विदिशा जो है <clears throat> इसकी जो है राजधानी रही है वो रही है विदिशा, विदिशा थी, ठीक है। और पुष्यमित्र की उप, उप उपाधि जो है सेनानी थी, ठीक है, क्या थी? सेनानी थी, ठीक है, इंपॉर्टेंट थी। तो ये सारी चीज़ें जो मैंने बताई आज आपको, इसमें से आपको एक question hundred one percent exam में देखने के लिए मिलेगा। अगली जो वीडियो आएगी वो आएगी SAMRAT ASHOK के ऊपर, ठीक है। ASHOK के ऊपर क्यों वीडियो है? क्योंकि देखिए फ्रेंड्स इससे आपको दो क्वेश्चन ऑलरेडी पूछ चुके हैं, ठीक है। मैं आपको बस इसमें ज़्यादा कुछ बताऊंगा नहीं, ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं होगी, कल मिल जाएगी, ठीक है। आपको इसमें ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट इतना ज़्यादा है नहीं है, लेकिन फिर भी हम इसमें इसके शिलालेख करेंगे, ठीक है। इतना शिलालेख आपको आ, जितना शिलालेख हैं, ठीक है, जितने अभिलेख हैं और कहाँ मिले, कैसे मिले, ओके, क्या वंश था, क्या नहीं था, इन्होंने क्या उपाधि मिली इनको, क्या इन्होंने कहाँ तक जो है राज किया, ये सारी चीज़ें थोड़ी बहुत मोटी मोटी जानेंगे, ठीक है। बाकी आपको एग्जाम में इतना डीप ही नहीं पूछा जाएगा, बस सबसे थोड़ी बहुत चीज़ें पूछी जाएंगी तो बता दूंगा, ठीक है। तो फ्रेंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, आपको पसंद आई है वीडियो को, तो इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करिए। देन इस वीडियो को, वीडियो की जो आपने पीडीएफ अगर डाउनलोड नहीं करी है, वीडियो डाउनलोड कर लीजिएगा, टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगी फ्री में, ठीक है। अगला question, thank you for watching this video और बेस्ट ऑफ आपके एग्जाम के लिए, आपके रिजल्ट के लिए।